दोस्तों, अगर आपके mogra plant में फ्लावर नहीं आ रहे तो आज की वीडियो में आपको एक ऐसा organic fertilizer खाद बताएंगे जिससे आपका मोगरा प्लांट काफ़ी अच्छे से flowering करेगा। चलिए जानते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Rooftop gardener karamveer channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट गार्डनिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, ये हमारा jasmine मोगरा प्लांट है, काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रहा है और काफ़ी सारी flowering करता है। मोगरा jasmine एक हैवी फीडर प्लांट है जिसे फर्टिलाइज़र की ज़रूरत ज़्यादा होती है। फर्टिलाइज़र का नाम बताने से पहले मैं आपको कुछ इम्पोर्टेंट जानकारी ज़रूर देना चाहूँगा। दोस्तों, jasmine मोगरा प्लांट को आप कम से कम 12 इंच के पॉट में ज़रूर लगाएं और इसे ऐसी जगह रखें जहां 6 से 7 घंटे की सीधी सूरज की रोशनी इसे मिल पाए। इसकी सोइल मिट्टी वेल ड्रेन और रिच होनी चाहिए। परफेक्ट potting soil बनाने की वीडियो मैं पहले share कर चुका हूं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं। mogra plant में flowering के लिए आप इसकी लाइट प्रूनिंग, हल्की कटाई छटाई ज़रूर करें। कुछ टाइम पहले हमने इसकी लाइट प्रूनिंग की थी जिससे नई नई ब्रांच निकल आती है। जब पुराने फूल ख़त्म हो जाए तब आप कैंची या कटर से इसकी लाइट प्रूनिंग कर दें। जिस ब्रांच पर फूल ख़त्म हो जाए उसकी टिप को कैंची या कटर से हल्का सा कट करें, जैसा आप देख रहे हैं। चलिए मेन टॉपिक पर आते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूं कि आपको क्या फर्टिलाइज़र देना है। दोस्तों, आपको एक भाग नीम खली पाउडर और एक भाग सरसों खली पाउडर लेना है। ये सरसों की खली है जो आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। हमने इसे मिक्सी में पीसकर पाउडर बना लिया है। आपको एक भाग सरसों खली पाउडर और एक भाग नीम खली पाउडर लेना है। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें। आपका फर्टिलाइज़र तैयार है। इसके इस्तेमाल से आपके मोगरा प्लांट में बहुत अच्छे से flowering होगी और आपका jasmine मोगरे का पौधा फूलों से लद जाएगा। हमने दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब आपको इसे इस्तेमाल करने का तरीका बताते हैं। सबसे पहले आप अपने प्लांट के गमले में से टूटे हुए फूल, पत्तियां और खरपतवार को हटाएं। अब आप किसी नुकीली चीज़ से मिट्टी के ऊपरी सतह लगभग एक इंच तक की मिट्टी की गुड़ाई करें। ज़्यादा गहरी गुड़ाई ना करें, जैसा आप देख रहे हैं।
हमने हमारे मोगरा प्लांट के गमले की मिट्टी की ऊपर की एक इंच की हल्की गुड़ाई कर ली है। अब आपको मिट्टी में फर्टिलाइज़र ऐड करना है। एक गमले में सिर्फ एक चम्मच फर्टिलाइज़र काफ़ी रहेगा। आप गमले की मिट्टी में फर्टिलाइज़र मिक्स करें। पौधे की मुख्य शाखा से थोड़ा दूर पौधे के चारों तरफ फर्टिलाइज़र को डालें और इसे मिट्टी में मिक्स करें, जैसा आप देख रहे हैं। आप महीने में एक बार इस फर्टिलाइज़र का प्रयोग अपने जैस्मीन मोगरा प्लांट में कर सकते हैं। अब गमले में पानी डालें। इस फर्टिलाइज़र के इस्तेमाल से आपके जैस्मीन मोगरा के पौधे में बहुत अच्छे से flowering होगी। आप महीने में एक बार इस फर्टिलाइज़र का प्रयोग कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आए। पसंद आए तो लाइक, share, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.